आप सभी वेलकम टू माई न्यू ब्लोग तो आप सभी को मेरे तरफ से हैपी नुएयर नहे साल के खुप को बदाई आशा करती है आप इस साल में खुश रहे स्वस्त रहे और बहुत शारी खुश आपके दहर में आए हाँ एधुत है है एपि नुएयर बोल दो सब को ही एल्व करो हीओ सो है एपी नुएयर बोलो सब शाया है अब का ऐस आपको मिने क्रफ सब बहुत बहुत सब करामनाी com कना थिन नुएयर की नैसाल आई साल को इक नुटिमा कुछ अच्छे लिए बता डेस को इस अच्छे सी डीश हो तो बने रही है मेरे इस रॉग देखे कि हमने कौन झीश बनाई तो देखे फ्रैंस हमने गाज़ ले लिए गाजर टीन या चार किलो के आसपास है ये हमने इनको अच्छी तरह धो लिया दोने के बाद है HEMA इसको कद्डुकस कर लिया कद्दुकस करने के बाद मैंने इसको कोकर में चड़ा दिया कहब कॉकर में ऑबनने के लिए मैंने रख लाँ हैजा का कडाहि कोकर में चीन जाट गूल हुआ पानी दिउटा से वे लिगए। दूद्धा तो सब्सक्राहिय जैंगी, आची तरह error इस सब्सक्राइ। पकरिए चीनी में यह देख सकते हैं जब यह अच्छी दर पक जाएंगी अभी समें पानी है तो सचाइब थोड़ा चलाना पढ़ना चाहिए इसलिए बार बार चलाना पड़ता है नीचे जल जाता है नहीं चलाएंगे तो अब चलाने से यह लगता थी कि नीचे तो अब मैंने इसमें ड्राइफूट मिक्स करने के बाद मैंने इसमें मावा डाला यह मावा थोड़ा टायर था सर्दी की वज़े से तो मैंने इसको थोड़ा गरम करने के बाद मैंने इसको गाजर के हल्वे में डाल दिया और डालने के बाद मैंने इसको अच्छी तरह मिक्स कर दिया मावा और गाजर काल्वा मिक्स हो रहे हैं मिक्स होने के बाद इसका टेस्ट और कलर बहुत सुन्दर हो जाते हैं यह देख मिक्स करने के बार थोड़ा ठंडा हो जाएगा ठंडा होने के बाद मैं इसको दूसरे बरतन में कड़ाई में से दूसरे बरतन में निकाल लिया तो कैसे लगी आपका मेर गाजर के हलवे की रेसिपी कमेंट में जरूर बताना और प्लीज लाइक शेड एंड सस्क्राइब